किया एक नई ElectricCar लेके आ रही है जिसका नाम है Kia EV3 और इस ElectricCar को ग्लोबली रिवील्ड भी कर दिया गया है। Right now this electric car is the most affordable electric car from Kia brand. वैसे तो किया ने बहुत सारे आईसी इंजन में best value for money cars को लॉन्च किया है, बट जैसे ही इलेक्ट्रिक की बारी आती है तो इलेक्ट्रिक में इन्होंने एक ही कार को अभी तक लॉन्च किया है जिसका नाम है Kia EV6 and this electric car is the most expensive electric car right now from Kia brand. वैसे तो एक ही है तो राइट now क्या बोलना बनता है, लेकिन ये ElectricCar 60 लाख रुपए एक शोरूम प्राइस के साथ लॉन्च की गई थी। वैसे तो कार काफ़ी अच्छी है, लेकिन 60 लाख रुपए एक इंडिया में एक ElectricCar पे खर्च करना सभी के लिए उचित नहीं बनता है। तो किया ने सोचा कि एक अच्छी और एक अफोर्डेबल ElectricCar लेके आया जाए। इसके अलावा किया ने EV9 को ही कुछ दिनों पहले ग्लोबली रिवील्ड किया था, जो कि 7 सीटर एक ElectricCar है और ये ElectricCar Kia EV6 से भी एक्सपेंसिव है, जिसका प्राइस ऑलमोस्ट 90 लाख टू 1 करोड़ के अराउंड हो सकता है। तो किया ने जैसे ही EV3 को रिवील्ड किया और अनवील किया पूरे ग्लोबली स्तर पे, इस ElectricCar ने काफ़ी अटेंशन पाया लोगों का, क्योंकि ये electric car most affordable electric car में से एक आ जाती है किया की तरफ से। इस ElectricCar की डिज़ाइन और डायमेंशन की बात करें तो सबसे पहले मैं आप लोग को डायमेंशन बता दूं। इस ElectricCar का जो डायमेंशन है उसका लेंथ 4.3 मीटर का होने वाला है, विड्थ आपको 1.85 मीटर का देखने को मिल सकता है एंड हाइट की बात करें तो 1.6 मीटर का हाइट हो सकता है और व्हील बेस आपको 2.68 मीटर का देखने को मिल सकता है। एंड डिजाइन की बात की है तो ये ब्यूटीफुल लुक और डिजाइन के साथ आती है। बहुत हद तक ये ElectricCar आपको EV9 जैसी देखने को मिलेगी, लेकिन EV6 के कंपैरिजन में ये ElectricCar छोटी होने वाली है, क्योंकि थोड़ा सा इस ElectricCar को अफोर्डेबल बनाया गया है इसलिए थोड़ी छोटी देखने को हमें मिल सकती है। लेकिन हाँ, इस ElectricCar को EV9 का यंगर ब्रदर भी बोला जा सकता है। And this electric car is exactly same as Seltos. Seltos के डायमेंशन की बात करें तो आपको जो लेंथ देखने को मिलेगा वो 4.3 मीटर का है और विड्थ आपको 1.85 मीटर का है और जबकि हाइट आपको 1.62 मीटर का है। एंड EV3 का भी डायमेंशन इस डायमेंशन से मैच होता है। वैसे सेल्टोस बहुत ही खूबसूरत कार है और दिखने पे काफ़ी अट्रैक्शन पाती है इंडिया के अंदर। इंडिया के बाहर का नहीं पता मुझे, लेकिन इंडिया के अंदर ये काफ़ी अट्रैक्शन और आई कैचिंग कार है। लेकिन ये कंफर्म है कि EV3 का जो प्राइस होने वाला है वो सेल्टोस से आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, टॉप एंड वेरिएंट से भी मैं बात कर रहा हूँ, और EV6 से कम देखने को मिलेगा। वैसे आपको EV3 में बहुत सारे प्रीमियम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि हमें EV6 में देखने को मिलता है। हेडलाइट आपको बहुत ही खूबसूरत देखने को मिलेगा। बैटरी आपको 81.4 किलोवाट आवर का तक का देखने को मिल सकता है। रेंज आपको 560 किलोमीटर का देखने को मिल सकता है। एंड इस ElectricCar में LG की NMC battery का यूज़ किया गया है। V2 एल का ऑप्शन भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। 460 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा और साथ ही आपको एक छोटा सा फ्रंक भी देखने को मिल सकता है। इस ElectricCar में आपको एम्बियंट लाइटिंग देखने को मिल जाएंगी, 12 इंचेस आपको हेडसअप डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, रिलैक्सथॉन सीट आपको देखने को मिल जाएगा, हार्मन कार्डर का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाएगा, ओटीए अपडेट भी आपको इस कार में मिलते रहेगा। This car will have also generating AI feature. ये किया की EV3 EGMP platform पे बेस्ड बनाई गई है और यही वाला प्लेटफॉर्म Kia EV6 में भी यूज किया गया है एंड आयोनिक 5 में भी यही प्लेटफॉर्म यूज किया गया है। वैसे इस ElectricCar को ग्लोबली जुलाई 2024 में लॉन्च कर दिया जाएगा, लेकिन एशिया की बात की है कि एशिया में यह ElectricCar कब लॉन्च होगी, तो यह ElectricCar एशिया में हमें 2025 में देखने को मिल सकती है। एंड प्राइस का जहां तक एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है कि प्राइस हमें 25 से 35 लाख के बीच का देखने को मिल सकता है। वैसे जहां तक मेरा उम्मीद है, मेरा पर्सनली माना जाए तो 30 लाख से ऊपर ही ये ElectricCar हमें देखने को मिलेगी, लेकिन बहुत ही खूबसूरत और किया की तरफ से बहुत ही एक अच्छा ElectricCar हमें मिलने वाला है। इसका कंपटीशन टाटा सफारी और इसके अलावा जो भी 30 लाख के ऊपर की कार है उनके साथ होने वाला है। MG ZS EV की भी एक नई कंपटीटर बन के आ रही है। इस ElectricCar के रिलेटेड अभी तक इतनी ही जानकारियाँ उपलब्ध थी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी जैसे ही इस ElectricCar या अदर ElectricCar या इलेक्ट्रिक व्हीकल के रिलेटेड जानकारियाँ आती हैं आपको मिलती रहें। और अभी भी आपके मन में किसी प्रकार का डाउट एंड क्वेश्चन बना हुआ है कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूरी करिएगा। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।